Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita ki bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा सा लेडीज़ के cardigan, sweater, jacket, half sweater के लिए डिज़ाइन लेकर आई हूँ। यह डिज़ाइन बहुत ही प्यारा और सुंदर डिज़ाइन है, तो ये डिज़ाइन को आप ज़रूर ट्राई करें। तो ये डिज़ाइन बनेगा हमारा छः फंदों के मल्टीपल में। छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे आपने सेट करने हैं। उसके अलावा आपने चार फंदा एक्स्ट्रा ज़रूर रखना है। तो ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से, डिज़ाइन की फर्स्ट रो राइट साइड, ठीक है। पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, एक, एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार। अब ये चार फंदों को हमने दो करना है। ये देखिए, पहले इधर से करेंगे, दो फंदे का एक किया, फिर यहाँ पर हम इस तरह से घुमाकर एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे। इस वाले फंदे को सीधा करके इधर भी दो फंदे का एक करेंगे, ठीक है। तो दो फंदा उल्टा, चार फंदों पर हमने डिज़ाइन बनाया, तो ये हमारे छः फंदे हो गए। तो पूरी सिलाई में हमने यही रिपीट करनी है। फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, इधर से दो फंदों का एक करेंगे, फिर इधर से इस वाले फंदे को सीधा करके पहले जैसे दो फंदे का एक किया, इस तरह से हम एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, फिर इधर दो फंदे का एक करेंगे इस तरह से। तो ये हमारा दूसरा डिज़ाइन है, ठीक है। फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये चार फंदों का हमने दो फंदा करना है। इधर से दो फंदे का एक किया, जैसे ही दो फंदे का एक किया, एक इस तरह से घुमाकर एक्स्ट्रा फंदा बनाना है। इधर वाले फंदे को सीधा करके दो फंदे का एक करना है। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक, दो, तीन, चार फंदों का हम दो करेंगे। जैसे इधर से दो फंदे का एक किया, फिर से धागा लपेट कर एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इस वाले फंदे को सीधा करके दो फंदे का एक किया, लास्ट में एक, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक स्टिच सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट, ठीक है। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, यहाँ पर ध्यान दीजिए, सेकंड रो रॉन्ग साइड, यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक है। दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ से, पहला फंदा उतार दिया, धागा बाहर। जो दो फंदे हमने सीधे तरफ से उल्टे बनाए थे, ये दो फंदे सीधे, दो फंदा सीधा, सेकंड रो रॉन्ग साइड है, दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, धागा अपनी तरफ। जो हमारे डिज़ाइन के चार फंदे हैं, ये देखिए डिज़ाइन के चार फंदे, एक, दो, तीन, तो तीन ही फंदे हैं हमारे डिज़ाइन के, ठीक है। चार में से तीन फंदे हैं, अभी तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, तीन फंदा, जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं वो उल्टे। तो यही रिपीट करनी है दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, एक, ये देखिए जो जाली वाला फंदा है उसको इस तरह से बनाएंगे, दो और एक तीन, फिर से धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, जो डिज़ाइन के फंदे हैं उल्टे, एक, दो और एक तीन। इस तरह से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट करेंगे। तो लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, तो ये दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से हो गई कंप्लीट। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई थर्ड रो राइट साइड, तो यहाँ पर भी ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतार दिया, धागा अपनी तरफ, ये जो शुरू के दो फंदे हैं ये आपके हर बार उल्टे ही बनेंगे, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये देखिए ये जो हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, पहले फंदे का हमने बुनाई किया, उसके बाद इस तरह से जाली बनाया, बीच वाला पर जहाँ हमने जाली बनाया था ये वाला फंदा हमारा सीधा बनेगा, फिर इधर भी इस तरह से घुमाकर जाली बनाया, साथ में एक फंदा, ठीक है, तो एक फंदा सीधा। तो ये हमारे एक दो तीन चार पाँच फंदे हुए। पहले तीन फंदे थे, दो फंदे हमने बनाए तो पांच फंदे हो गए। धागा अपनी तरफ, जो दो फंदे उल्टे हैं उल्टे ही बनेंगे इस तरह से, धागा पीछे। ये देखिए ये हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, एक फंदा सीधा, उसके बाद इस तरह से घुमाकर जाली के साथ एक फंदा बनाया, फिर बीच वाला फंदा सीधा, फिर से घुमाकर एक फंदा बना दिया, फिर एक फंदा सीधा। तो ये हमारे पांच फंदे हुए। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा। फिर से ये देखिए जो तीन फंदे हैं डिज़ाइन के, पहला फंदा सीधा बनाया, इसके बाद घुमाकर एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर बीच वाला फंदा सीधा, फिर से घुमाकर एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर से एक फंदा सीधा। तो ये हमारे पांच फंदे बन गए। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से ये तीन फंदों में से पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा इस तरह से घुमाकर बनाया, तीसरा फंदा सीधा, चौथा फंदा इस तरह से घुमाकर बनाया, फिर पांचवा फंदा सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट। लास्ट में दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो पूरे फंदे इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई हमारी सीधी साइड से। फोर्थ रो रॉन्ग साइड, चौथी सिलाई हमारी उल्टे तरफ से। पहला फंदा उतारा, तीसरी सिलाई है उल्टे चौथी सिलाई है उल्टी तरफ से, दो फंदा सीधा। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड, ठीक है। धागा अपनी तरफ। अब ये जो हमारे डिज़ाइन के पांच फंदे बने हैं, ये डिज़ाइन के फंदे आपके उल्टे ही बनेंगे। एक फंदा बनाया, दो जाली वाला, तीन फंदा, चौथा फंदा ये हमारा जाली वाला, फिर पांच फंदा, दो फंदा सीधा, पांच फंदा उल्टा। यही फंदे हम रिपीट करेंगे। ये देखिए दो फंदा आपका उल्टे तरफ से हर बार सीधा बनेगा और सीधे तरफ से दो फंदे उल्टे ही बनेंगे। दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन। जब आप जाली वाले फंदे को बनाएंगे इस तरह से भी बना सकते हैं या फिर आप इस तरह से भी करके बना सकते हैं, ठीक है। दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच, पांच फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा बना दिया, दूसरा हमारा जाली वाला, तीसरा बीच वाला फंदा, चौथा जाली वाला, पांचवा लास्ट वाला फंदा। लास्ट में दो फंदा सीधा, एक एस स्टिच उल्टा। तो ये हमारी चौथी सिलाई हो गई कंप्लीट, ठीक है। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक इस तरह से बनकर आ रहा है।
पांचवी सिलाई सीधी तरफ से यहाँ पर ध्यान देंगे। डिज़ाइन की फिफ्थ रो हमारी राइट साइड, ठीक है। यहाँ पर अच्छे से ध्यान दीजिए, ये देखिए। तो पांचवी सिलाई है, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, शुरू के दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब ये जो हमारे डिज़ाइन के पांच फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच फंदे, ये देखिए पहला वाला फंदा को हमने सीधा बनाना है और बीच के दो फंदे इस तरह से, इस तरह से। फिर हमने क्या करना है, एक वाले को उतारना है, एक को नहीं उतारना है। ये पीछे वाले को नहीं उतारना है, सामने वाले को उतारना है। इस तरह से उतार दिया। फिर इस वाले को बिना बुने इस तरह से इस पर रख देना है, ठीक है। फिर इस वाले फंदे को हमने सीधा करके ये देखिए दो फंदे का एक करना है, फिर लास्ट में एक फंदा सीधा। ये देखिए एक दो तीन चार, फिर से वापस हमारे चार फंदे हो गए, ठीक है। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब जो पांच फंदे हैं हमारे डिज़ाइन के, पहला वाला फंदा सीधा, ये दो फंदों का हमने एक करना है, लेकिन सामने वाले को उतारना है, पीछे वाले को इस तरह से सिलाई पर रखना है। फिर इस तरह से दो फंदे का इधर, ठीक है, एक कर दिया। फिर लास्ट में एक फंदा सीधा। तो फिर से ये हमारे चार फंदे बन रहे हैं। ये देखिए एक दो तीन चार, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। फिर से देखिए एक दो तीन चार पाँच हमारे डिज़ाइन के फंदे हैं। पहला वाला सीधा, जाली वाला और ये फंदा को हमने इस तरह से दो का एक करना है, लेकिन हमने सामने वाले को उतारना है, पीछे वाले को नहीं उतारना है। इस तरह से उतार दिया, इसको इसी पर रख दिया। फिर ये देखिए सीधा करते हुए पीछे वाले फंदे के साथ दो का एक करना है, फिर से लास्ट में एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। पांचवी सिलाई है राइट साइड, ठीक है, पांचवी सिलाई राइट साइड फिफ्थ रो। ये देखिए पहला फंदे का बुनाई किया, फिर ये दो फंदों का एक करना है, फिर पीछे वाले को इस तरह से रखना है, इस तरह से सीधा करते हुए ये देखिए दो का एक किया, लास्ट में ये जो एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, एस स्टिच सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की पांचवी सिलाई कंप्लीट। डिज़ाइन की हमारी छठवीं सिलाई उल्टे तरफ से।
पहला फंदा उतार दिया, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब जो चार फंदे हैं डिज़ाइन के उल्टे, एक दो तीन चार फंदा उल्टा। अब यही रिपीट करेंगे पूरी सिलाई में। दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक दो तीन चार फंदा उल्टा। जो डिज़ाइन के हमने चार फंदे करे थे सीधी साइड से, सिक्स रो रॉन्ग साइड, छठी सिलाई है उल्टे तरफ से, ठीक है। एक दो तीन चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, एक दो तीन चार, डिज़ाइन के चार फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की छठी सिलाई कंप्लीट उल्टे तरफ से। तो आपके पास जितने भी फंदे हो कंप्लीट करेंगे। ये हमारी डिज़ाइन की छठी सिलाई कंप्लीट हो गई। सिर्फ और सिर्फ छः सिलाई का डिज़ाइन है, यही छः सिलाइयाँ आपको बार बार रिपीट करनी है। तो और एक बार मैं आपको रिपीट कराऊंगी तो थोड़ा जल्दी जल्दी, तो ध्यान से देखिए। फिर से ये हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से, ठीक है। तो फिर से डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से, तो ध्यान दीजिए। पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक दो तीन चार फंदों पर डिज़ाइन बनना है। ये देखिए इस तरह से दो फंदे का एक किया, इस तरह से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इस फंदे को सीधा करके फिर से दो फंदे का एक किया, ठीक है। धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक दो तीन चार, आपके डिज़ाइन के चार फंदे होने चाहिए। दो फंदे का एक किया, इस तरह से घुमाकर एक्स्ट्रा फंदा, यानी कि इधर जाली बनेगा। इस वाले फंदे को सीधा करते हुए दो फंदे का एक किया, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये देखिए इधर से दो फंदे का एक किया, इस तरह से घुमा दिया, ये देखिए फिर से दो फंदे का एक किया। पूरे फंदे पहली सिलाई में इस तरह से कंप्लीट करेंगे। दो फंदा उल्टा, फिर दो फंदे का एक किया, इस तरह से घुमाकर एक्स्ट्रा फंदा बना दिया। इस वाले फंदे को सीधा ज़रूर करना है। फिर से दो फंदे का एक किया, लास्ट में धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा। पहली सिलाई हो गई कंप्लीट सीधे तरफ से, दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, धागा पीछे, ये देखिए दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब हमारे यहाँ पर डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, ठीक है, डिज़ाइन के तीन फंदे हैं। तो ये जो डिज़ाइन का फंदा है आपको इस तरह से बनाना है, इस तरह से।
दो फंदा सीधा, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, धागा अपनी तरफ, एक दो और एक तीन, फिर से दो फंदा सीधा, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, एक दो और एक तीन, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे। तो इस तरह से दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट करेंगे। ये हमारी दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई सीधे तरफ से। अब यहाँ पर फिर से ध्यान दीजिए, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, शुरू के दो फंदे आपके हर बार उल्टे ही बनेंगे, धागा पीछे। अब ये जो हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, यहाँ पर पांच फंदे बनना है। जैसे एक फंदे का बुनाई किया, धागा घुमाकर एक फंदा बना दिया, फिर बीच वाले फंदे का बुनाई किया, फिर इस तरह से सिलाई पर रोल करके एक फंदा बना दिया, फिर तीसरे फंदे का बुनाई किया। तो ये हमारे पांच फंदे बन गए। फिर से धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा। ये देखिए जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं, पहला फंदा सीधा रोल किया, फिर एक फंदा बन रहा है, फिर बीच वाला फंदा सीधा, फिर रोल किया। तो तीन फंदे थे, तो अभी हम दो फंदे बनाकर पांच फंदा बना। तीसरी सिलाई है सीधी साइड से, ठीक है। पहला फंदा सीधा, फिर रोल किया, फिर दूसरा फंदा बना दिया, फिर रोल किया, फिर तीसरा फंदा बना दिया। इस तरह से फंदे कंप्लीट करेंगे सीधी साइड से। पहला फंदा बना दिया डिज़ाइन का सीधा, फिर धागा रोल किया, दूसरा बना दिया, धागा रोल किया, फिर तीसरा फंदा, पांच फंदे बनाए, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा। तीसरी सिलाई हो गई कंप्लीट। चौथी सिलाई उल्टी तरफ से सेम वैसे ही, पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। अब तीन के जगह यहाँ पर हमारे पास पांच फंदे उल्टे हैं, इस तरह से दो तीन चार पांच फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदा सीधा। चौथी सिलाई है उल्टे तरफ से, फोर्थ रो रॉन्ग साइड। तो पांच फंदा उल्टा। डिज़ाइन का हर बार बताती हूँ मैं, जो डिज़ाइन के फंदे हैं आपके उल्टे तरफ से हमेशा उल्टे ही बनते हैं और सीधे तरफ से सीधे ही बनते हैं। ये देखिए दो तीन चार और एक पाँच, धागा पीछे, दो फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन के पांच फंदे उल्टे।
तो चौथी सिलाई हो गई complete. Fifth row right side. अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, पांचवी सिलाई, ये देखिए अभी इस पर हमारा डिज़ाइन अच्छे से खिलने लगा है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, पांचवी सिलाई में भी पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब जो हमारे पांच फंदे हैं डिज़ाइन के, एक दो तीन चार पाँच, पहले फंदे को हमने एक को सिंगल बना दिया, दो फंदे को अब इधर से बनाएंगे, लेकिन हम सामने वाले को छोड़ देंगे, पीछे वाले को नहीं छोड़ देंगे। फिर यहीं से इसको घुमाकर इधर से दो फंदे का एक करना है, धागा पीछे, पहला फंदा ये हमारा डिज़ाइन का सीधा, फिर ये दो फंदों को हमने इस तरह से एक करना है, सामने वाले को छोड़ देंगे, पीछे वाले को सिलाई पर ही रखकर सीधा करते हुए इधर से दो फंदे का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे। ये देखिए पांच डिज़ाइन के जो फंदे हैं, पहला फंदा सीधा, दो फंदे का एक किया, फिर इस तरह से पीछे वाले फंदे को आपने छोड़ना नहीं है, इस तरह से सीधा करते हुए दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा डिज़ाइन के, फिर ये दो फंदे को एक करना है, पीछे वाले फंदे को छोड़ना नहीं है, इस तरह से सीधा करते हुए दो फंदे का एक करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो ये हो गई हमारी डिज़ाइन की पांचवी सिलाई कंप्लीट। तो छठी सिलाई आपको सीधे उल्टे तरफ से, जैसे डिज़ाइन के फंदे हमारे एक दो तीन चार, चार फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा है। ये देखिए दो फंदा आपका हर बार सीधा ही आएगा और डिज़ाइन के जो चार फंदे हैं उल्टे ही बनेंगे। तो छठी सिलाई में कंप्लीट करना है, फिर से आपने डिज़ाइन रिपीट करना है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।